हेलो दोस्तों, नमस्कार और स्वागत है आप सभी को हमारा यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे DJ truss के लिए, जो कि लाइव डीजे पे ट्रस हम लोग जो फिटिंग करते हैं गाड़ी में, उस ट्रस के बारे में आपको डिटेल्स सब बताऊंगा और वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले कहूँगा कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो एक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और वीडियो पसंद आए तो एक लाइक और शेयर भी जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ये हमारा एक DJ truss है खुद का गाड़ी में जो हम लोग इसको लोड करते हैं। इसमें लाइट्स वगैरह, पार लाइट्स, मूविंग लाइट्स सब कुछ इसमें फिटिंग आ जाता है। और ये हम जो फिटिंग्स करते हैं वो जो टाटा कंपनी का 407 पिकअप आता है, उस गाड़ी में हम लोग इसको फिट करते हैं। तो ये इसका जो डिज़ाइन है आप लोग देख सकते हैं, ये कुछ इस तरह का डिज़ाइन है। यहाँ पर पहले स्क्वायर बना हुआ है और उसके बाद राउंड, एक सा राउंड और फिर एक बाद एक राउंड बना हुआ है। इसको नट बोल्ट के साथ फिटिंग किया जाता है गाड़ी में। टोटल जो गाड़ी होता है स्टील होता है, लेकिन इस पार्ट को जो पीछे की तरफ लगता है, गाड़ी के पीछे की तरफ जो लाइट्स वगैरह लगता है, इसको हम लोग निकालने की सुविधा करके रखते हैं, क्योंकि इसको जब प्रोग्राम नहीं होते इसको निकाल के रख दिया जाता है। और यहाँ पर साइड में आप लोग जो ट्रॉस देख रहे हैं, ये दोस्तों ये बेस और टॉप वगैरह रखने के लिए फ्रेम वगैरह बनाया गया है। इसके बारे में अलग सा एक वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। तो आज हम लोग बात करते हैं इस ट्रॉस के बारे में। दोस्तों, जो ये ट्रॉस बना हुआ है, जिस मटेरियल से बना हुआ है वो प्योरली स्टील मटेरियल से बना हुआ है। तो स्टील का जो लुक होता है वो अट्रैक्टिव लुक होता है, इसलिए हम लोग स्टील से ये ट्रॉस मेकिंग करते हैं। और जो स्टेज प्रोग्राम होता है, यानी जो लाइव प्रोग्राम होता है, वो स्टील से बनाया नहीं जा सकता, क्योंकि इसमें ज़्यादा खर्चा आ जाता है। उसके लिए हम लोग आयरन का फ्रेम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो ये जो मोबाइल डीजे में लगता है, यानी गाड़ी में फिटिंग होकर लगता है, तो यहाँ पर ये जो लाइट वगैरह लगेगा, यहाँ पर अगर आप इस ट्रस पर अगर आप पार लाइट लगाते हैं तो टोटल 37 लाइट्स इसमें आ जाएगा, 37 पार लाइट्स आ जाएगा इसमें। और इसमें हम लोग सार्पी लाइट की बात करें तो जो मूविंग लाइट्स होता है, सार्पी लाइट्स लगा रहे हैं कि इसमें जो सिस्टम दिया गया है इसमें ट्वेल्व सार्पी तक लग सकेगा। तो इसमें ट्वेल्व सार्पी लाइट्स के लिए मतलब डिज़ाइन दिया गया है और थर्टी सेवन जो है पार लाइट इसमें लगेगा। जो हम लोग लगाते हैं इसमें सिक्स सार्पी और थर्टी सेवन जो पार लाइट्स वो बराबर थर्टी सेवन पार लाइट लगता है, और सार्पी जो लगता है सिक्स सार्पी इसमें लगता है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, ये जो स्क्वायर वाला ये जो पाइप है, तो ये डिटेल्स मैं आपको दिखा रहा हूँ। ऊपर से नीचे ये जो स्क्वायर वाला पाइप है, इसमें पार लाइट्स लगेंगे आठ। इसमें ये ज्वाइंट हुआ है उस लाइन उधर जो गया है उस लाइन के साथ, तो यहाँ पर ऊपर लगेंगे आपको आठ लगेंगे, और यहाँ पर आपको नीचे वाला जो लाइन है वहाँ पर भी आठ लगेंगे। तो ये जो स्क्वायर बना हुआ है, देखिए ये टोटल एक स्क्वायर यहाँ पर बना हुआ है। तो, तो टोटल इसमें स्क्वायर में आपको ट्वेंटी एट पार लाइट लगने देखने के लिए मिल जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ये स्क्वायर के साथ यहाँ पर साइड पर एक पत्ती जैसा एक कुछ प्लेट जैसा कुछ गया है, और इसमें होल गया है, इसमें एक एक होल है और उस साइड में भी ऐसा एक है और वहाँ पर एक होल है, ठीक है। तो दोस्तों ये जो प्लेट जो है ये यहाँ पर देखिए नीचे तक गया है और सभी में एक एक होल है। तो वहाँ पर सभी ये सारे ऐसे में देखिए इस ट्रस में भी ये जो पत्ती यहाँ पर गया है, जो प्लेट है यहाँ पर भी आया है ये ये वाला, और यहाँ पर भी आया है ये वाला, सभी पे आपको दिखेंगे कि ये आपको प्लेट मिल जाएगा। तो ये किसके लिए है? ये दोस्तों है आपको लाइट्स को और मतलब फिट रखने के लिए। तो यहाँ पर हम लोग पार लाइट्स अंदर लेते हैं और यहाँ से एक नट इसको टाइट किया जाता है और वहाँ से एक, यहाँ से भी एक नट टाइट किया जाता है। तो यहाँ से क्या दोनों तरफ ये फिट हो जाएगा। तो क्या होगा, ये मजबूत जैसे रहेगा और गाड़ी जब चलती है तो उस लाइट को कोई भी मतलब आ, मतलब कोई ख़राब लाइट में नहीं आएगा, वो मतलब फिक्स्ड रहेगा। तो क्या होगा, लाइट में कुछ ख़राब नहीं आएगा। तो आप यहाँ पर ऐसे यहाँ पर भी लगा सकते हैं। और ये दोस्तों यहाँ पर देखिए ये जो रिंग है अंदर का ये जो रिंग है, राउंड जैसा फ्रेम है, यहाँ पर ये छो ये पहला वाला जो रिंग है ये इस पर पारलाइट लगेगा और ये जो ये जो ऊपर का जो रिंग है इसमें सार्पी लाइट लगता है, ठीक है। ये जो छोट ये छोटा है और ये थोड़ा बड़ा सा है और इसमें अंदर का जो गैप है और तो इसमें सार्पी लगता है, ये वाला सार्पी लगता है और इसमें ये पारलाइट लग जाता है, ठीक है। ये पीछे की तरफ से है और फ्रंट साइड जो है उस तरफ रह गया है, उस पर वाल है तो वो मैं दिखा नहीं सकता, आ, लेकिन सेम ही है, ऐसा ही डिज़ाइन यहाँ पर रहता है। और इसमें सारा लाइट्स वगैरह लग लग जाने के बाद ही इसका लुक जो है काफ़ी अच्छा देखने के लिए आ जाता है और काफ़ी अच्छा लगता है। और जब इसमें आप लाइट्स ऑन करते हैं, सारा लाइट्स टेस्ट करते हैं तो काफ़ी अच्छा लाइट्स लगता है। तो आपको रात के एक टाइम पे जब अब तो लॉकडाउन पड़ा हुआ है तो हम लोग कुछ कर नहीं सकते, जब ये हो जाएगा, जब हम लोग प्रोग्राम जाते हैं उस टाइम में आपको ये टोटल फिटिंग करके लाइट्स ऑन करके दिखाता हूँ, तो आप काफ़ी अच्छा आपको लगेगा इसके बारे में। तो दोस्तों इसका प्राइस की अगर बात करें तो स्टील का प्राइस जो है वो किलो के हिसाब से आपको लिया जाता है। अगर आपका मटेरियल्स कितना, ये टोटल कितना किलो का है उसको आ, लिया जाता है, कितना किलो है और उसमें जो किलो का रेट होता है उससे हिसाब से ये हिसाब किया जाता है। तो किलो कहीं पे 360 है, कहीं पे तीन सौ थ्री एटी है, तो कहीं पे ऐसा है। तो आप मान लीजिए 320 से लेके आपको 400 तक किलो पड़ जाएगा मटेरियल के हिसाब से, ठीक है। तो आप उसी हिसाब से कितना किलो होगा और आपका कितना प्राइस उठेगा वो आप जान सकते हैं। दोस्तों इस फ्रेम के लिए अगर इस फ्रेम की बात करते हैं तो ये 300 किलो से भी ज़्यादा है। इसका, इस फ्रेम जो हमने बनाया है ये 300 किलो से भी ये ज़्यादा है। तो आप मान के चलिए कितना मतलब ये वेट होगा। लेकिन इसका जो मटेरियल है बहुत ही अच्छा मटेरियल है और बहुत स्ट्रॉन्ग और मजबूत से इसको बनाया गया है, तो वेट थोड़ा ज़्यादा आ गया।
इसमें जो वेट आया है ठीक ठाक ही आया है, 300 किलो का मान के लीजिए। और आप जैसे फ्रेम बनाते हैं उसी हिसाब से आप मान लीजिए आपका कितना मतलब आ सकता है। थ्री की थ्री हंड्रेड यानी आप अगर मार्केट के हिसाब से 320, 340, 350 ऐसे आप अगर जोड़ लें तो आप तीन थ्री हंड्रेड भी अगर जोड़ लेते हैं तो ये नाइन्टी थाउजेंड आ जाएगा आपको। इस ट्रस का प्राइस जो आ जाएगा नाइन्टी थाउजेंड, नाइन्टी थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ऐसे आप ट्रस मेकिंग कर सकते हैं। और ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा और लाइक और शेयर भी जरूर कीजिएगा। और ऐसे ही हमारा वीडियो देखते रहिए। नेक्स्ट वीडियो में फिर से आपसे मुलाकात होगी और एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।